गुड मॉर्ने श्टुडेंट्स मैसेल्फ संदीव गिर्दर तुड़ी आइल टीच यू मैथमेटिक्स ओफ क्लास एट एज यू आवर 16 चैप्टर एरिया ओफ ट्रैपीजियम एंड पॉलिगन इस रने तो हमने हमारी प्रीविएस वीडियो के अंदर इस अक्सरसाइज के क उसे नंबर शिक्स तक आपको अच्छे से करवा दिये थे और मुझे उमीद है कि वो आपने बहुत अच्छे तरीके से समझ लिए होंगे और फेयर नोट बूक में भी कर लिए होंगे यदि आप फेयर नोटबूक मेंटेंड नहीं कर रही हो तो मैं आपको यही सजेस्ट क बनाओगे तो इसलिए जो डेली काम दिया जा रहा है आपको थोड़ा-थोड़ा उसको आप साथ-साथ करते रहें तो देखिए क्योश्चन नमबर सेवन दा एरिया ओफे ट्रैपीजियम इस थ्री हंड़र्ड स्केर मीटर तो देखो एक ट्रैपीजियम है इसे हम माल लेते हैं वह किसके एक्वल है ट्रैपीजियम इड्र तो यह 15 मीटर है और इस पूरे का जो एरिया है वह हमें गिवन है 300 स्केर मीटर इस देख्रेंश ओफ दा पैरलल साइड इस 16 मीटर तो इसको एक साइड पैरलल एबी है और दूसरी साइड हमारे पास क्या है ड friends 16 आएगा तो find the length of the parallel sides तो हमें इन दोनों parallel sides की length find करनी है तो सबसे पहले तो हम लिख लेते हैं given that area is equal to 300 square meter and altitude या height किसके equal है हमारे पास 15 meter के ठीक है तो अब let करते हैं let one parallel side is जिसे हम b1 let कर लेते हैं वो किसके equal है x meter के then according to question या according to statement जो other parallel side है b2 वो क्या हो जाएगी x plus 16 meter क्यों क्योंकि इन दोनों का जो difference है वो किसके equal है 16 meter के यदि आप इस में से x plus 16 में से subtract करोगे x को x से x cancel होके जो इनका difference है वो कितना आ जाएगा 16 आ जाएगा ठीक है तो हमारे पास b1 b2 पता चल चुका है area हमारे पास है height हमारे पास है तो we know that area of a trapezium is equal to half into height into b1 plus b2 तो इसके अंदर values put करेंगे area के place पे हम area लिख देते है 300 is equal to 1 by 2 into height के place पे क्या लिखेंगे 15 into में b1 हमारे पास क्या है x और b2 क्या है x plus 16 तो अभी आप देख सकते हो इस 2 से ये 15 cut नहीं हो रहा exactly तो आप क्या करोगे cross multiply कर दोगे 2 की cross multiply कर देंगे 300 से तो 300 multiply 2 हो जाएगा और ये किसके equal रह जाएगा इदर 15 multiply with x में x को add करेंगे तो क्या हो जाएगा 2x plus 16 अब आप इस 15 को भी यहां से renew करना चाहो तो कर सकते हो ये 15 इदर आके क्या हो जाएगा divide में तो 300 multiply 2 divide by 15 इदर क्या रह जाएगा 2x plus 16 ये आप अच्छे से सीख चुके हो 7 chapter में अब इसको इसको cut कर देंगे तो ये 20 आएगा 20 की 2 से multiply कर देंगे तो क्या जाएगा 40 किसके equal होगा 40 2x plus 16 के तो अब यहां से हम 16 को shift कर देंगे left side में तो ये कितना आएगा 24 is equal to 2x और x की जो value है वो हो जाएगी 24 divided by 2 x is equal to 12 तो अब ही हमारे पास value आई है x की और हमें find क्या करना है दोनो parallel sides तो parallel sides को हम क्या let करके चले ते जो b1 है वो है हमारा x meter तो x क्या value आई है 12 तो b1 की value हो जाएगी 12 meter और जो b2 है वो क्या है 16 meter more than है इस से जादा है तो 12 plus 16 is equal to 28 meter तो इस तरह से हमारे पास b1 और b2 मतलब जो दोनो parallel sides है उसकी value हम इस तरह से find करेंगे अब देखिए इसका next question अब देखिए इसका जो question number 8 तह है the length of the parallel sides of a trapezium are in the ratio 3 ratio 4 जैसा कि ये एक trapezium है इस trapezium के अंदर आपको जो parallel sides है उनका ratio given है 3 और 5 तो इसका मतलब ये समझना कि 3 cm और ये 5 cm है ऐसा नहीं है ये ratio given है तो ratio जब given होता है तो हम x की multiply कर देते हैं तो let कर लेते हैं जो इसकी first side है जो a b उसको 3x और इसको greater वाली cd है उसको हम क्या let कर लेते है 5x है तो हमारे पा पास 10 cm है और area भी हमें given है area है 120 square cm तो हमारे पास जो जो चीज़ें है वो क्या है given that में आप क्या लिखोगे area is equal to 120 square cm perpendicular distance जिसे हम किस से represent करेंगे x से वो किसके equal at 10 cm के और जो ratio था किनका parallel sides का वो क्या था 3 ratio 5 तो हमने let कर लिया b1 is equal to 3x and b2 is equal to 5x तो अब हमारे पास formula क्या है area find करने का half into height into b1 plus b2 तो area के place पे 120 half into h के place पे 10 और into में b1 के place पे 3x और b2 के place पे 5x put कर देंगे 2 से 10 cancel होगे 5 आएगा तो 120 is equal to 5 multiply with इन दोनों को add करेंगे तो 8x 8 की 5 से multiply करेंगे 40x is equal to 120 और x की हमें value find करने है तो 120 को 40 से divide कर देंगे क्या आएगा 3 तो x की value है वो हमारे पास क्या आई है 3 x की help से हम जो इसकी parallel sides है वो find कर सकते हैं तो 3 multiply 3 is equal to 9 meter और 5 multiply 3 is equal to 15 meter तो इस तरह से इसकी जो parallel sides होंगी वो क्या होंगी 9 meter and 15 meter अब देखिए next question अब देखिए इसके बाद जो question number 9th है very very important question है यह इस exercise का देखिए question number 9th two parallel sides of an isocellus trapezium are 6 cm and 14 cm यह देखिए आपके पास इस तरह से एक trapezium है जिसमें two sides है एक तो 6 cm और दूसरा है 14 cm यहाँ से यहाँ तक if the length of each non parallel side is 5 cm सबसे पहले हम आपको यह बताते हैं कि जो isocellus trapezium में वो क्या होती है देखिए trapezium जिसमें one pair of opposite side क्या हो parallel हो और जो other pair है वो क्या हो non parallel उसे तो हम बोलेंगे trapezium और isocellus trapezium का मतलब यह होता है कि जिस trapezium में जो non parallel sides है वो भी length में क्या हो equal हो तो उसे हम क्या बोलेंगे isocellus trapezium और जो इसकी non parallel sides है वो किसके equal given है 5 cm और यह भी क्या है 5 cm तो यह हमें figure given है और हमें इस trapezium का क्या find करना है area तो इस area को find करने के लिए आपके पास height given नहीं है तो हमें height find करने के लिए क्या करना होगा तो यह नया question है ऐसा यह question 12 भी है तो देखिए इसके लिए आपको एक काम करना है यह AB जो है यह parallel है DC के और आपको BC के parallel एक line segment draw करना है जो की parallel हो BC के तो इसको हम name दे देते हैं M तो draw AM parallel to BC which cuts DC at M जो DC को कहाँ पे cut करेगा M पर तो अब हम यहाँ यह लिख सकते हैं AB is parallel to DC यह given था and AM is parallel to BC यह हमने construction की है ठीक है तो therefore we can say ABCM is a parallelogram तो हम यह कह सकते हैं कि जो AM ABCM है यह क्या है एक parallelogram पर लेलोगराम क्यों है क्योंकि देखो यह दोनों parallel पहले से ही given है यह हमने construction किया है तो जब किसी भी quadrilator में both pair मलब दोनों opposite pair जो है वो क्या हो पैरलल हो यह इसके parallel है यह इसके parallel है तब हम कह सकते हैं कि ABCM is a parallelogram तो वो parallelogram prove हो जाएगा तो यदि यह parallelogram है तो यह 6 cm है तो आपको पता है parallelogram में opposite side क्या होती है इक्वल होती है तो MC जो है वो equal होगा AB के और AB किसके equal है 6 cm के तो इसलिए MCB किसके equal हो जाएगा 6 cm के इसी तरह से जो AM है वो equal होगा किसके BC के क्यों equal होगा क्योंकि opposite sides of parallelogram क्या होती है इक्वल होती है और AM is equal to BC और BC किसके equal है 5 cm के तो यह जाएगी 5 cm अब आप यहां से DM की value find करोगे DM तो देखो DM की value find करने के लिए आपको पूरा जो यह DC दिखाई दे रही है इस DC में से इस पूरी length में से हम MC को minus कर देंगे तो हमारे पास किसकी value रह जाएगी DM की तो यह दे करेंगे तो यह क्या जाएगा DM तो DM is equal to 8 cm तो यह distance हमारे पास आगया 8 cm अब आप यह देखिए यह हमारे पास triangle बन गी है ADM ADM कौन सी triangle है Isocellus क्यों क्योंकि इसकी यह दोनों side जो है यह क्या है equal है यह भी 5 cm और यह भी 5 cm तो हम यहां पे क्या करेंगे देखो in an Isocellus triangle ADM draw AN perpendicular to DM जो यह AN है एक perpendicular draw करेंगे हम AN किसके उपर DM पर which bisects जो इसको bisect कर देगा which bisects DM जो DM को क्या करेगा bisect करेगा तो इसलिए जो DN है वो equal होगा MN के और यह 8 है तो 8 का half क्या हो जाएगा 4 तो यह दोनों के दोनों क्या हो जाएगे 4 cm और यह भी क्या हो जाएगा 4 cm अब हमें value किसकी find करनी है N की तो इन राइट एंगल ट्राइंगल ए एन डी या ADN देखिए आप इधर वाली ट्राइंगल यह वाली जिसको में डार्क कर देता हूं जोड़ा था यह शैडिड कर दिया तो देखो ADN में हमें हाइप यह find करना है perpendicular तो perpendicular find करने के लिए using pythagoras theorem आपने pythagoras theorem को पढ़ रखा होगा तो देखो pythagoras theorem में क्या होता है जो hypotenuse होता है hypotenuse का square वो equal होता है किसके base square प्लस में perpendicular square के तो देखो इसमें hypotenuse किसके equal है 5k तो यहां पर 5 का square हो जाएगा base किसके equal आया है 4k तो यह 4 का square होगा और यह perpendicular है प्रपेंडिगुलूर को हम लेट कर लेते हैं जो इसकी हाइट है h तो यह हो जाएगा h square तो 5 का square क्या होगा 25 4 का square क्या होगा 16 और प्लस में h square तो अब h की value हमें find करने के लिए क्या करना होगा इसको subtract करेंगे यहाँ 9 आएगा तो h square 9 के equal है तो h की क्या value हो जाएगी 9 का square root किसके equal होता है 3 के तो हमारे पास height जो है trapezium की वो आ चुकी है 3 cm और अब height आ चुकी है तो हमें क्या find करना है area of trapezium तो area of trapezium find करने का formula आपको पता ही है half into में height height किसके equal है 3 cm और into में b1 b1 हमारे पास 6 cm और plus में b2 total जो है यह हमारे पास क्या है 14 क्योंकि parallel sides का sum होता है तो 1 by 2 multiply with 3 multiply with इन दोनों को add करेंगे यह क्या होगा 23 2 से 20 को cut करेंगे 10 और 10 और 3 की multiply कर देंगे तो 30 square cm तो यह इस trapezium का क्या होगा area होगा दोबारा से देखिए हमारे पास एक trapezium था जिसकी non parallel sides 5 cm थी और parallel sides 6 cm और 14 cm थी तो हमने क्या करना है BC के parallel एक AM को draw करना है जो DC को M पर intersect करेंगे तो यह दोनों already parallel थे यह हमने construction से parallel प्रूव किये हैं तो यह हमारा क्या बन जाएगा एक parallelogram parallelogram में opposite side क्या होती है equal यह 6 है तो यह भी 6 यह 5 है तो यह भी 5 अब यह हमारे पास एक isosalist triangle बन चुकी है जिसमें 2 side equal है तो हम A से एक perpendicular draw करेंगे DN के उपर जो DM को क्या करेगा bisect करेगा किसके उपर N पर तो यह 8 है तो यह 4 4 हो जाएंगे फिर एक right angle triangle से हम पाइथागोर स्थियोरम का use करके इसका perpendicular find करेंगे perpendicular हमारे पास क्या जाएगा 3 तो perpendicular को ही हम height कहते हैं तो height का और B1 B2 का use करके हम इसका area find कर लेंगे अब देखिए इसके बाद next question अब देखिए इसके बाद question number 10 देखो जैसा के आपको figure दिखाई दे रहा है A, B, C, D is a trapezium of area 91 square centimeter तो देखो इसका area जो है वो given है C, D is parallel to A, B जो यह C, D है वो parallel है A, B के and C, D is longer than A, B by 8 centimeter जो C, D की length है वो 8 centimeter जादा है किस से A, B से if the distance between A, B and C, D तो दो को A, B और C, D के बीच में जो distance है वो हमें किसके equal given है 7 centimeter के find A, B और C, D की हमें length find करनी है तो सबसे पहले तो हम यहां लेख लेते हैं given that area of trapezium is equal to 91 square centimeter and height is equal to perpendicular distance is equal to 7 centimeter length A, B is equal to X centimeter then according to question या according to statement जो C, D है वो more than A, longer है किस तना 8 centimeter किस से A, B से तो X के अंदर हम 8 add कर देंगे तो यह क्या जाएगी length किस क्या जाएगी C, D के तो यह जाएगा X plus 8 centimeter और यह हमने क्या length कर लिया X centimeter तो we know that area of trapezium is equal to half into height into B1 plus B2 तो यहां देखिए area किस के equal है 91 के, half into height किस के equal है 7 के और B1 हमने क्या length किया था X और B2 क्या है X plus 8 तो यह 2 से 7 कट नहीं हो रहा, तो हम क्या करेंगे 2 के उदर multiply कर देंगे इदर क्या रहेगा 7 into में X plus X क्या हो जाएगा 2X plus 8 अभी 7 को भी हम यहां से remove कर सकते हैं, तो यह 7 इसके upon में आ जाएगा इदर क्या रहेगा 2X plus 8, तो 7 से इसको cut कर देंगे 13, 13 के 2 से multiply कर देंगे क्या आएगा 2, 26X is equal to, sorry 26 आएगा only, 26, 13 to 26 is equal to 2X plus 8 अब हम क्या करेंगे यहां से X की value find करने के लिए पहले इस 8 को यहां पे लेके आएगे तो यह minus हो जाएगा, इन दोनों को subtract करेंगे, तो देखिए हमारे पास क्या आएगा, 18 is equal to 2X तो X की value क्या हो जाएगी, 18 divided by 2, cancel होके 9, तो X की value हमारे पास क्या आई है, 9 तो last में हम क्या लिख देंगे, 10, जो AB हमारे पास parallel side थी, वो 9 cm है और जो CD है, वो इससे कितनी जादा है, 8 जादा थी, तो 8 प्लस 9 किसके equal हो जाएगा, 17 cm तो CD की value 17 है, और AB की जो value है, वो क्या है, 9 cm अब देखिए इसके बाद, next question अब देखिए, इसके बाद, question number 11 find the cost of watering a trapezoidal field, देखो, एक field है, जिसकी shape, trapezoidal है, उसके अंदर हमें पानी देना है, जैसा कि हम हमारे खेत के अंदर पानी देते हैं, तो उस खेत की, या उस field की, जो भी shape है, वो कैसी है, trapezoidal, और उसके अंदर पानी देने के लिए, हमें कितने रुपे खर्च करने पड़ और 25 meter है, the perpendicular distance, जो इनके बीच का यह जो perpendicular distance है, वो है 15 meter, तो जो watering, जो पानी देने की जो rate है, वो है 4 rupees per square meter, तो आपको पहले इस पूरे field का area find करना है, और area find करने के बाद उसकी 4 rupees से क्या कर देनी है, multiply, तो देखिए यह एक shape, हमारे पास कैसी है, trapezoidal field है, और हमें इसका area find क सबसे पहले हम क्या लिख लेते हैं, given that, जहां से direct भी लिख सकते हैं, जो B1 है, हमारे पास वो 10 meter है, B2 25 meter है, और इन दोनों के बीच का जो perpendicular distance है, वो है 15 meter, तो area of trapezium find करने का formula है, half into height into B1 plus B2, तो देखिए half into height, मलब जो उनके बीच का distance है, वो 15 है, और B1 हमारे पास 10 है, B2 ह हमारे पास 25 है, तो 1 by 2 into 15, multiply इन दोनों को add कर देंगे, क्या हो जाएगा, 35, अब 2 से ये cut नहीं हो रहे हैं, तो ऐसा करते हैं, 35 की multiply कर देते हैं, 15 से तो क्या जाएगा, यहां से देखिए, 525, तो ये हो जाएगा, 525 upon 2 square meter, ये area आया है, किसका area है ये, इस trapezial field का, यदि इस decimal में करना चाहो, convert, तो decimal में convert कर सकते हैं, अब देखिए, इसके बाद, sorry, अब देखिए, यहां पर ये हमारे पास 525 upon 2 square centimeter क्या है, area, किसका area है, ये, इस field का, तो अब यहां लिखेंगे, हम cost of watering, of 1 square meter area, 1 square meter area की cost है 4 rupees, तो हमें cost find करनी है, इस पूरे field को, पानी देने की, तो ये हो जाएगा, 525 upon 2 square meter area हो, तो इसकी multiply कर देंगे, 525 by 2 की 4 से, 2 से 4 cancel हो जाएगा, 2 आ जाएगा, अब इसकी हम multiply करेंगे, तो 1,050 rupees, तो total cost कितनी हो जाएगी, 1,050 rupees, तो इस वीडियो के अंदर हम question number 11 तक ही करेंगे, बाकी के जो हमारे 3 questions हैं, क्योंकि जो वीडियो है, यह बहुत ज्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए इसको यहीं तक आपने करना है, इसके next question हम next video में करेंगे, thank you.